हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एसपी सिंह और आप देख रहे हो SP stone working. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए थ्री डी फ्लोरिंग टाइल्स कैसे लगाते हैं, तो इसकी हम संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। इसके लिए वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें और अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, यहाँ पे जो आप टाइल देख रहे हो, ये टाइल 3D tile है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही है ये। दूसरी चीज़, इस इन टाइलों को सिर्फ ड्राइंग रूम में ही लगाने के लिए ये टाइल 3D tile काफ़ी बेहतर होती है, न कि इसे या बाथरूम में लगाया जाए या किसी और जगह पे लगाया जाए तो वहाँ पर उतनी अच्छी इसकी लुकिंग नहीं आएगी, जो कि हमारा ड्राइंग रूम होता है उसमें इसको लगाया जाए। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी लगाने की। तो हमने ये टाइल जो लगाई है, ये लगाई है केमिकल के द्वारा। तो केमिकल से टाइल कैसे लगाते हैं वो जानकारी भी मैं आपको इसी वीडियो में दूंगा। और यहाँ पर दो तरह की हमने टाइल लगाई है। तो ये जो आप देख रहे हो ये फ्लोरिंग है और ये जो टाइल देख रहे हो ये वाली टाइल ये है वॉल क्लाइडिंग की। इसमें जो 3D tile जो है ये, इसमें एक ही चीज़ की खासियत है कि जो ये फूल पत्ती इसमें जो दिखाई दे रही है, ये वैसे तो ऐसे लगती है कि जैसे मान लो कि उभर के ये आ रही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है वो एकदम टाइल के अंदर ही है। आपके लिए थोड़ा जूम करके इसको मैं दिखाता हूँ। ये बिल्कुल प्लेन है ऊपर से, न कि ये बाहर होके तो नहीं है। तो यहाँ पर ये चीज़ की मैं जानकारी आपको इस वीडियो में दे रहा हूँ। दूसरी चीज़, इसको हमें लगाने के लिए जब हम फ्लोरिंग में इसकी टाइल लगाते हैं तो जो पहले हम कच्चा बेस बनाते हैं उसको कम से कम दो दिन तक हमें ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद जो हमारा इसका फर्मा आता है, जो कन्ना आता है, उसके ज़रिए से हमें मैक्सिमम इसमें पाँच एम एम माल लेकर के और हल्के हाथ से, हथौड़े से हल्के हाथ से इसकी ठुकाई करते हुए इसको लगाना है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको यही जानकारी देने के लिए मैंने ये वीडियो आपके लिए अपलोड किया है। और जो कि मैं आपको बता दूं कि इसकी प्राइस भी आपको मैं बता देता हूं, काफ़ी सस्ती टाइल है, ये ज़्यादा महंगी नहीं है, 3D tile है। तो ये आपको मार्केट में 40 से 45 रुपये स्क्वायर फीट में ये टाइल आपको आसानी से मिल जाएगी। जो कि इसकी लुकिंग के हिसाब से आप देख रहे हो, काफ़ी अच्छी इसकी, काफ़ी बेहतर इसकी लुकिंग है। और दोस्तों, हर बार की तरह कमेंट इस वीडियो पर भी आपको कमेंट देना है और अपना सुझाव बताना है कि आपको ये जो मैंने थ्री डायल 3D tile की जो बताई है ये कैसी लगी। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।